सौ पोशाकें, भाग दो सारांश, हिंदी में। कहानी की शुरुआत वांदा के पिता से प्राप्त एक पत्र से होती है। ये पत्र स्कूल को उनके एक बड़े शहर में जाने के फैसले के बारे में सूचित कर रहा था, क्योंकि वहाँ कोई भी वांदा को उसके असामान्य नाम और उपस्थिति के लिए नहीं छेड़ेगा। अध्यापक के माध्यम से पत्र की सामग्री जानने के बाद पूरा वर्ग सदमे में था और उन्हें वांदा के प्रति अपनी अपमानजनक टिप्पणियों और व्यवहार का एहसास हुआ। मैदी को बहुत बुरा लगा कि वह एक कायर है और उसने कभी भी पेगी को वांदा का मजाक उड़ाने से नहीं रोका। यही कारण है कि तथ्यों को जानने के बाद वह अपनी पढ़ाई पर ध्यान नहीं दे पा रही थी। वो वांदा से मिलना चाहती थी कि वह अपना पक्ष स्पष्ट करे कि वो कभी भी उसकी भावनाओं को आहत नहीं करना चाहती थी। इसलिए उसने उसके घर जाने और उसे ये भी बताने का फैसला किया कि उसने पुरस्कार जीता है। जब स्कूल खत्म हो गया तो मैदी और पेगी दोनों ही उससे मिलने के लिए बोगिन्स हाइट्स में वांदा के घर गईं। लेकिन उस तारीख तक लड़की, वांदा और उसका परिवार वहाँ से पहले ही जा चुके थे, इसलिए उनकी यात्रा निष्फल रही। फिर दोनों लड़कियों ने वांदा को ये बताने के लिए कि उसने प्रतियोगिता जीत ली है, उसे एक दोस्ताना पत्र लिखा। लेकिन कई दिनों के बाद भी वांदा से कोई जवाब नहीं आया। क्रिसमस का समय था जब मिस मेसन को वांदा से एक पत्र मिला। वांदा ने एक पत्र लिखा था और सभी लड़कियों को क्रिसमस की शुभकामनाएँ दी थीं। इसके अलावा उसने लिखा कि लड़कियाँ उन सौ पोशाकों को रख सकती हैं क्योंकि उसके नए घर में उसके पास सौ नई होंगी। उसने सभी विशेष चित्र पेगी और मैदी को उपहार में दिए। उन्होंने स्वीकार कर लिया और उन्हें अपने बेडरूम में टांग दिया। मैदी ने तस्वीर को काफी देर तक देखा और पाया कि तस्वीर में चेहरा उसके अपने चेहरे जैसा लग रहा है। फिर वो पेगी के घर भी उसकी ड्राइंग देखने के लिए दौड़ी। पेगी भी वही ड्राइंग पाकर खुश थी। पेगी ने खुद को इससे तसल्ली दी कि वांदा उन्हें वाकई पसंद करेगी। मैदी इस बात से सहमत हो जाती है और जब वो वांदा पेट्रोन्स्की के बारे में सोचती है तो आने वाले आंसुओं को रोक लेती है। कहानी में ऐसे कई उदाहरण हैं जो दिखाते हैं कि नस्लवाद सामाजिक और व्यक्तिगत जीवन को कैसे प्रभावित करता है। ये कहानी लोगों को इस तरह के भेदभाव के बारे में महसूस करने और सोचने पर मजबूर कर रही है। निष्कर्ष, ये कहानी समाज में नस्लीय भेदभाव के बारे में एक संदेश दे रही है। ये हमारे समाज की एक बुराई है जिसका लोगों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है।